Hi guys, very good morning. It's 7 o'clock in the morning and right now I'm shooting a video for you. I'm really feeling very cold today. Anyways guys, it happens. आप गांव में होंगे तो आपको ठंड तो लगेगी शहरों से ज़्यादा। Anyways, किसी व्यूअर ने पूछा है कि सर ये have had क्या होता है। हालांकि कुछ खास टॉपिक नहीं है, बट छोटे छोटे जितने भी कमेंट्स आ रहे हैं ना टॉपिक के, मैं बस बनाता जा रहा हूँ वीडियोस गाइस। देखिए, हैव और हैड सुनने में ही खतरनाक है, हालांकि है नहीं। होता क्या है, आप सबको पता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ओके। तो ये जो हैव है ना, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, और ये जो हैड है ये एक्शन है। अब मैं इसी को समझाने की कोशिश करता हूँ। चलिए ऐसे बात करते हैं। अगर मैं कहता हूँ कि यार मैंने खाना खा लिया है भाई, हम ऐसे बोलते हैं मैंने खाना खा लिया है, तो सबको पता है कि हम ऐसे बोलते हैं कि I have. ये जो मैं I have कह रहा हूँ, ये हैव हमारा हेल्पिंग वर्ब है, ये दिखाने के लिए कि काम कंप्लीट हो चुका है, प्लस इसके अंदर प्रेजेंट भी लगा हुआ है, यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट को दिखाने के लिए हैव का इस्तेमाल होता है। तो यहाँ तक सबको पता है कि I have. अब इस हैव के बाद हमें क्या चाहिए? हमें V3 चाहिए, यानी कि वर्ब का थर्ड फॉर्म चाहिए, जो कि ईटन है। ईट का हो जाएगा ईटन। तो मैं खाना खा चुका हूँ, तो I have eaten food. ठीक है जी, कंप्लीट हो गया, I have eaten food. अब लोग क्या करते हैं कि ईटन ना बोल करके वो टेकन का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं कि I have taken food, यानी कि मैंने खाना खा लिया है, I have taken food. यहाँ तक भी क्लियर है। अब होता क्या है, बहुत ध्यान से आप देखेंगे। अब मैं हैव की बात करता हूँ जो एक्शन के रूप में काम आता है, वर्ब के रूप में काम आता है। ये जो हैव है ना, HAV have, ये पोजेशन भी होता है, एक जगह हेल्पिंग वर्ब भी आपने देख लिया, और ये हैव एक जगह कोई एक्शन हो रहा हो उसके लिए भी काम आता है। वो एक्शन कौन सा हो रहा होगा? खाने का एक्शन होगा, पीने का एक्शन होगा, बैठने का एक्शन होगा, आपने सुना होगा have a seat, सुना होगा, वो एक्शन होगा। या कई छोटे छोटे फ्रेजेज आपने सुने होंगे, जैसे have a fun, you know, have a conversation, have a walk, have a stroll, have a romance, have a sex, ऐसे करके आपने खूब सारा सुना होगा। तो ये जो हैव आप सुन रहे हैं, ये हैव क्या है? ये हैव आपका एक्शन का काम करेगा। तो ये जब तक आप have a fun, have a fun कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि सिर्फ हैव है, लेकिन वो हैव बदलेगा टेंस के हिसाब से। आप समझ रहे हैं? तो चलिए, जब तक ये फर्स्ट फॉर्म में है ये हैव है, लेकिन इसका सेकेंड फॉर्म क्या होगा? सेकेंड फॉर्म हैड हो जाएगा। इसका थर्ड फॉर्म क्या होगा? थर्ड फॉर्म हैड हो जाएगा। समझ रहे हैं आप? ठीक है। अब मैं आपको ये दिखाता हूँ कि ये जो हैव है, जो एक्शन वाला है, इसका थर्ड फॉर्म हैड है, ठीक है, और जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है उसके साथ हम हैव लगा रहे हैं। तो मैं खाना खा चुका हूँ, I have, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए? टेकन या ईटन थर्ड फॉर्म चाहिए। तो मैं टेकन ना बोल करके, ईटन ना बोल करके मैं हैड बोल सकता हूँ। हैव मतलब खाना भी होता है, हैव मतलब पीने की क्रिया में भी हम यूज़ करते हैं। तो उस हैव का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा? हैड। तो I have had food.
यहाँ तक जो I have आप देख रहे हैं, हैव जो है ये प्रेजेंट परफेक्ट है, और हैव के बगल में जो आप हैड देख रहे हैं ये एक्शन है। इस हैड को आप टेकन मान लीजिए, इस हैड को आप ईटन मान लीजिए, तब आपके समझ में आएगा। तो I have had food, इस तरीके से। उसी तरीके से अगर आपको बोलना है कि यार मैंने बहुत सारा फन कर लिया है, तो कर लिया है उसके लिए आपको I have बोलना है, I have. और फन करने को हम have fun कहते हैं, तो उस हैव का थर्ड फॉर्म कर देंगे तो क्या हो जाएगा कि I have had fun, I have had fun. मैंने उससे बातें कर ली है भाई, okay, I have had a conversation with him, I have had a conversation with him. मैं बार बार I have I have कह रहा हूँ। हम थर्ड पर्सन के बारे में बोलेंगे कि उसने कॉन्वर्सेशन कर लिया, तो she has या he has had a conversation. लेकिन क्वेश्चन पूछा गया है कि सर have had क्या है, तो वो क्योंकि हैव के साथ हैड उन्होंने पूछा है, इसलिए मैं बार बार I we you they plural वाले एग्जाम्पल देने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे बोलना है कि यार <clears throat> तुमने उसके साथ एक बहस कर ली है, तुमने उसके साथ एक बहस कर ली, यानी कि you have had a discussion with him या you have had an argument with him. Okay, you have had an argument with him, उसके साथ तुमने एक आर्गुमेंट कर ली है, तो you have had, तो have had समझ में आ रहा है। तो अब इतना आपके समझ में आ चुका होगा कि जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है उसके लिए हम हैव और हैज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं, और ये जो हैड आ रहा है ये हैड have का थर्ड फॉर्म है, वो have action के रूप में काम कर रहा है। वो एक्शन खाने का भी हो सकता है, पीने का भी हो सकता है, बैठने का भी हो सकता है, और जो चलना फिरना घूमना इन सब में आता है। जैसे कि मैंने वॉक कर लिया है तो I have had a walk, I have had a walk. मैंने ड्रिंक ले लिया है, I have had a drink, you know, हम ऐसे बोलते हैं have a drink, भाई एक ले लो यार, एक ड्रिंक ले लो, have a drink. तो उस have a drink को हम टेंस में लाएंगे तो have had हो जाएगा, तो I have had a drink, मैंने ड्रिंक ले लिया है। इस तरीके से we have had a lot of fun, हमने बहुत सारा फन कर लिया है। I hope कि इतना एग्जाम्पल काफ़ी होगा guys, you know. So this is all guys, okay. I have had a verbal altercation with my friend, यानी कि मैंने अपने दोस्त के साथ एक बहस सी कर ली, एक तू तू मैं मैं कर ली है, वर्बल ऑल्टरकेशन कर लिया है। I think इतना काफ़ी होगा। तो यही होता है have had, और कुछ भी नहीं है। फाइन गाइस, आपके समझ में आ गया होगा। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.